Hello everyone. So in this uh, session we'll discuss how to remember formulas. So एक बहुत बेसिक प्रॉब्लम है क्योंकि सिविल engineering के अंदर बहुत सारे formulas हैं। हम लोग को पता है कि टोटल formulas जो सिविल engineering के अंदर हैं वो तीन हज़ार से भी ज़्यादा हैं। तो क्या करें हम लोग कि जिससे हम लोग को formulas याद हो जाएं, क्योंकि खुद मैंने बहुत सारे एग्जाम्स क्रैक कर रखे हैं। So I hope with the help of that जो एग्जाम्स मैंने निकाले हैं उन समय मैंने कैसे सारे फॉर्मूलों को याद किया, उनकी कुछ टिप्स तुमको मैं देना चाहूँगा। और भी जो टिप्स बाकी सारे टॉपर्स अपनाते हैं उसके बारे में आज हम लोग इस वीडियो के अंदर डिस्कशन करने वाले हैं। सो, बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम लोग एक एक करके सारी टिप्स को समझते हैं। With the help of that will be able to remember all the formulas. Okay, so अगर हम लोग इन तरीकों को अपनाएंगे तो ऑब्वियसली हम लोग फॉर्मूले को याद कर पाएंगे। बहुत लोग कोशिश करते हैं कि हम लोग फॉर्मूले को मगअप कर लें, तो वो हमें नहीं करना चाहिए। तो कैसे याद करें सर, उसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। तो सबसे पहली टिप जो है वो क्या है कि हम लोग को प्रैक्टिस करनी बहुत ज़्यादा। देखो भाई, एक बात सबको पता है, सर तुमको पहले भी बहुत और अच्छा बता चुके हैं कि हम लोग को क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने होते हैं बहुत ज़्यादा। बहुत सारे क्वेश्चंस लगाएंगे तो उसमें फॉर्मूले आते हैं। अब वही फॉर्मूले से जब हम एक फॉर्मूले से क्वेश्चन बार बार लगाते रहते हैं तो हमारे ब्रेन ब्रेन की रिकॉलिंग पावर बढ़ जाती है और हमारा ब्रेन अपने आप से वो फॉर्मूला बिना देखे वहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग, है ना। ये बात सब लोग समझ सकते हैं। तो बार बार प्रैक्टिस करनी है। सिंपल सर, फर्स्ट हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। अगर हमको कोई फॉर्मूला याद नहीं हो रहा है तो हम लोग उसका क्वेश्चन बनाएंगे और फिर प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। डायरेक्टली मगअप नहीं करना हमें। तो अगर हम क्वेश्चन के थ्रू फॉर्मूले को याद करेंगे प्रैक्टिस कर करके, तो तुम देख तुम एक चीज़ ऑब्जर्व करते होगे कि सर जब हम लोग प्रीवाईक्यूज लगाते हैं तो कुछ क्वेश्चंस होते हैं, कुछ फॉर्मूले होते हैं जिन जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, जिसके क्वेश्चंस एग्जाम में ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो तुम देखते होगे कि वो वाले जो क्वेश्चंस हैं जिनके ज़्यादा फॉर्मूलेस पूछे गए हैं वो तुम्हें याद रहते हैं, क्योंकि तुमने उनकी प्रैक्टिस ज़्यादा करी हुई है। वो बेसिक बेसिक जो सारे फॉर्मूले रहते हैं वो हमको तुरंत याद आते हैं। क्यों? क्योंकि उसकी प्रैक्टिस करी हुई है, उसके थ्रू क्वेश्चंस, उन फॉर्मूलों को हमने क्वेश्चंस के थ्रू याद किया है, that's why. तो सबसे पहली टिप जो हमको मिल रही है वो ये है कि सर हम लोग अपनी प्रैक्टिस करेंगे बहुत ज़्यादा और हम लोग क्वेश्चंस को खूब प्रैक्टिस करेंगे, with the help of which हमारा फॉर्मूला हमको याद हो जाएगा। Practice, practice, practice. What is tip number two? Tip number two ये है कि जब हम लोग फॉर्मूले को समझें, जब हम लोग फॉर्मूले को देखते हैं तो हमें उसको सीधे रटना नहीं है, हमें उसके पीछे लॉजिक समझना है कि ये क्या है, वो क्या है। हर एक टर्म का कुछ ना कुछ मतलब होता है, उसको हमें इमेजिन करना होता है, उसको हमें फील करना होता है कि एग्जैक्टली उन फैक्टर्स का या उन टर्म्स का जो उस फॉर्मूले के अंदर आ रहे हैं उनका क्या मतलब है। तो लॉजिक जितना ज़्यादा समझेंगे उतना ज़्यादा हमारा ब्रेन डॉट्स को कनेक्ट करेगा और वो फॉर्मूला हमको बाद में रिकॉल हो पाएगा। So this is tip number two कि हमें फॉर्मूला समझना है, रटना नहीं है, हमें समझना है। क्योंकि हमने भी देखा कि हमको इतने सारे फॉर्मूले एट अ टाइम जब हम एग्जाम में जाते थे तो कैसे हमने याद किए, ठीक है। तो उसके वो सब लॉजिक हम तो हमने हमेशा ही कोशिश करी है कि हर फॉर्मूले को हम समझें बहुत बढ़िया तरीके से, उसकी डेप्थ में जाके एक एक टर्म का मतलब हमको क्लियरली समझ में आ पाए, ताकि जब हम कभी वहाँ फॉर्मूला लिख रहे हो दोबारा से, अगर हमने समझा होगा तो ऑब्वियसली अगर कुछ मिस हो रहा होगा तुरंत वहाँ पे पता चलेगा कि हाँ भाई यहाँ पे चीज़ें मिसिंग हैं।
समझ रहे हो? फिर टिप नंबर थ्री क्या है सर? टिप नंबर थ्री ये है कि इतनी सारे फॉर्मूले हैं तो हमारे पास एक लिस्ट होनी चाहिए, ठीक है। जैसा कि हमने अभी बताया था कि हम जब एग्जाम देने जाते थे उससे पहले हमारे पास एक पूरी फॉर्मूला शीट होती थी जिसमें सारे फॉर्मूले एक साथ रहते थे, ठीक है। मात्र ढाई से तीन घंटे के अंदर हम सारे फॉर्मूला अच्छे से एकदम रिकॉल कर लेते थे। और उससे क्या होगा, हम एट अ ग्लांस एक हम ये कह सकते हैं एक ओवरव्यू ले सकते हैं, एक बर्ड आई व्यू देख सकते हैं पूरे पूरे सिविल engineering के formulas का। और बल्कि हम चाहेंगे कि तुम लोग खुद से अपनी एक शीट तैयार करो, और एक शीट तो नहीं आएगा, दो चार शीट हो सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दो चार शीट के अंदर तुम अपने सारे formulas जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो याद होने ही चाहिए from exam point of view, उसकी लिस्ट जरूर बनाओ और उसको रोज देखा करो। रोज देखो, हर पाँच दिन में देखो, जितना तुमसे हो पाए उसको बार बार देखते रहो, ठीक है। और हाँ, लॉजिक भी समझना है और हमको सर क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने हैं उन सारे फॉर्मूला से और लिस्ट बनानी है। अभी तक ये बातें हमको समझ में आ गई है, ठीक है सर। टिप नंबर फोर क्या है, ये सब हम कर लेंगे सर जितना आपने बताया अभी तक। उसके बाद देखो, यही तुमको हमने बताया, प्रैक्टिस तो करनी है, लेकिन हमने क्या बोला, try solving questions without looking at the formula. बिल्कुल सही सर। सर क्वेश्चन प्रैक्टिस तो करना है, आपने बोला प्रैक्टिस करो, क्वेश्चन के थ्रू फॉर्मूले को याद करो, लेकिन जब हम क्वेश्चन के थ्रू फॉर्मूले को याद कर रहे हैं तो फॉर्मूला बुक में जाके चीटिंग नहीं करनी है सर, खुद से अपने दिमाग को एक्सरसाइज करना है, अपने दिमाग पे सर लोड देना है, क्योंकि जितना लोड हम अपने दिमाग पे देंगे उतना वो तेज बनता है, ठीक है, ये बात समझ लो। तो सर हम अब से एकदम कसम खा रहे हैं आज कि हम लोग अगली बार जब भी कभी फॉर्मूले से क्वेश्चन लगाएंगे, ठीक है, तो वो फॉर्मूला खुद से लिखने की कोशिश करेंगे, और अगर भूलेंगे, पूरा दिमाग पे जोर डाला, भूल गए, तब रेफर करो। ये नहीं कि क्वेश्चन देखा सीधे सॉल्यूशन, क्वेश्चन देखा सीधे सॉल्यूशन, ऐसा नहीं करना चाहिए। क्वेश्चन के बाद तुरंत फॉर्मूले पे नहीं जाना, थोड़ा दिमाग लगा लो जितना हो पाए, जब नहीं याद आ रहा तब करो, क्योंकि उसके बाद क्या होता है, हमारी ब्रेन की सिलेक्शन कैपेसिटी बहुत बढ़ जाती है। एक बार गलती जब हो जाती है, हमने बहुत मन से कोई चीज़ करी और नहीं हो पाई हमसे, ठीक है, उसके बाद जब हम जाके उसका सोल्यूशन देखते हैं तो वो सोल्यूशन तुरंत दिमाग में एकदम सेलेक्ट हो जाता है। तो हमेशा ये करना है कि पहला अटेम्प्ट हमें हमेशा पहला बहुत ही शिद्दत से अटेम्प्ट देना है, जिसमें हमें कोई चीटिंग नहीं करनी, फॉर्मूला कहीं से नहीं देखना। तो बिना फॉर्मूला देखे हमें क्वेश्चन सॉल्व करना है, ये टिप नंबर फोर है। उसके बाद तुम्हें ये समझना चाहिए कि हम लोग की जो पिक्टोरियल मेमोरी है, या हम कहते हैं जो विजुलाइज करने की क्षमता है, वो ज़्यादा है। मतलब हम एक पिक्चर को ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हैं एज़ कंपेयर टू टेक्स्ट, है ना। तुम देखो तीन घंटे की तुम पिक्चर देखते हो तुम्हें सब तुरंत पता चल जाता है। वही अगर तीन घंटे की पिक्चर तुम स्क्रिप्ट में पढ़ लो तो तुम उसको पढ़ो ही ना कभी, बोर हो जाओगे। सही बात है। तो पिक्चर जो है इंसान के दिमाग को पसंद है और आसानी से दिमाग में बैठती हैं, सही है। तो अब सर इसका कॉन्सेप्ट यहाँ पे ये है कि अगर हमें कुछ भी फॉर्मूला रटना है, दिमाग में लेके जाना है, तो उसको हम पिक्चर से कनेक्ट करेंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल तुमको हम एग्जाम्पल देते हैं, जैसे मान लो हम फ्लड राउटिंग पढ़ रहे हैं, अब फ्लड राउटिंग के अंदर कुछ फॉर्मूला आ रहा है, तो हम उस फॉर्मूले को एक्चुअल में एक नदी के साथ जोड़ेंगे जहाँ पे फ्लड आ रहा है, उस पिक्चर से जोड़ने की कोशिश करेंगे कि वहाँ पे एल ये है, बी ये है, ऐसा कुछ है ना। तो जब हम अपने फॉर्मूलेस को उनके अंदर जो टर्म्स हैं उनको एक्चुअल पिक्चरों से कनेक्ट करते हैं, एक्चुअल इमेजेस से जोड़ते हैं, तो हमारा ब्रेन जल्दी जल्दी डॉट्स कनेक्ट करके हमें फॉर्मूला रिकॉल करके दे देता है जल्दी से, है ना। तो सर आप ये बोलना चाह रहे हैं कि हमको हर फॉर्मूले की कोशिश ये करनी है कि हम उसको पिक्चोरियल फॉर्म में क्या करें, उसको विजुलाइज करें। Visualisation is, we can say simply, visualisation हमारा बेहतर तरीका है याद रखने का लंबे समय में, ठीक है। हमने ऐसा ऑब्जर्व किया हुआ है कि एक बार हमने बहुत ध्यान से किसी चीज़ को विजुलाइज करा और हर एक चीज़ को बहुत अच्छे से समझा, तो वो चीज़ हमको लंबे समय तक याद रही, रैदर देन कि हमने उसको जल्दी से देख लिया। हमने उसको जल्दी से देखा, बाद में फिर जल्दी से देखा, दोबारा हमने फिर जल्दी से देखा, तब भी याद नहीं हुआ। और हमने एक बार फॉर्मूले को बहुत मन से एकदम लॉजिक से समझा, उसको पिक्चर से कनेक्ट किया, एक बार में याद हो गया लंबे समय तक। तो बात यह है, तो पता बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर हमसे जल्दी जल्दी नहीं हो पा रहा है, सर मेरा टारगेट छूट रहा है। जल्दी कोई चीज़ नहीं होती, जल्दबाजी में सब बेकार ही होता है। ये समझ लो कि तुम अगर कोई चीज़ पहली बार पढ़ रहे हो तो तुम्हें बहुत धैर्य से पेशेंस के साथ पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि तुम वहाँ पे अपना पूरा लॉजिक लगा रहे हो। तुम्हें एक चीज़, हर एक चीज़ को अच्छे से समझना है, इन डेप्थ लेके जाना है, कॉन्सेप्ट को पूरा ग्रैब करना है, तो शुरुआत में टाइम लगता है, ठीक है। तो कोई जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए जब हम लोग शुरुआत में प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है। हाँ, बाद में जब तुम रिवाइज कर रहे हो तब तुम थोड़ा स्पीड में कर सकते हो, लेकिन शुरुआत में कॉन्सेप्ट बिल्ड करते समय, लॉजिक बनाते समय हमको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है। पूरा लॉजिक बनाना है और उसको विजुलाइज करना है, ठीक है। उसके बाद हमको हेल्दी रहना। देखो ये सब चीज़ें सोच रहे होगे सर पता नहीं कौन सा ज्ञान दे रहे हैं, बट इट इज़ इंपॉर्टेंट. अगर हम लोग खाना प्रॉपर तरीके से नहीं खा रहे हैं, या हम लोग उल्टे सीधे समय एकदम रात में खा रहे हैं तीन तीन बजे, है ना, जनरली ऐसा होता है कि लाइब्रेरी में बच्चे पढ़ते रहते हैं तो किसी भी टाइम खाते हैं कुछ भी, तो ये जो साइकिल डिस्टर्ब होती है बहुत ज़्यादा, है ना, उसमें क्या होता है हम लोग की एफिशिएंसी ज़्यादा नहीं हो पाती, हम लोग थोड़ा लेजी हो जाते हैं ना। तो हम लोग को हेल्दी रहने पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। एक प्रॉपर डाइट, प्रॉपर स्लीप, ये सब चीज़ें बढ़िया से आ, हम लोग को फॉलो करनी चाहिए। और अगर हम लोग बहुत लेजी हो रहे हैं या हम लोग की बॉडी में स्टेमिना उतना नहीं बन पा रहा है, हम लोग उतनी एनर्जी नहीं दे पा रहे हैं, इतनी प्रोडक्टिविटी नहीं निकल के आ रही है, तो हम लोग को थोड़ा सा एक्सरसाइज वगैरह ट्राई करना चाहिए, ठीक है। हम लोग को रोज़ सुबह ऐसी कोशिश करनी चाहिए जिसमें हम लोग का हार्ट रेट थोड़ा बढ़ सके। पंद्रह मिनट हम लोग रनिंग कर सकते हैं, जॉगिंग कर सकते हैं, थोड़ा योगा वगैरह इस तरह से कुछ भी हम लोग अगर करेंगे तो उससे हमारी बॉडी की एफिशिएंसी बढ़ती है और तुम देखोगे throughout the day performance better होगी, है ना। तो हम लोग को थोड़ा एक्सरसाइज और ये सब खाने का और बॉडी साइकिल का थोड़ा ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। ये नहीं कि पढ़ने में डूब गए तो इतना डूब गए कि सर अब हमको कुछ मतलब ही नहीं है, खराब हो जाए शरीर, आंखें फूट जाएं, बहुत लोगों के पढ़ते पढ़ते चश्मा लग जाता है, है ना। तो ये सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए, ठीक है सर। हेल्दी रहेंगे तो एफिशिएंसी ज़्यादा आएगी। उसके बाद आज सबसे बड़ी प्रॉब्लम यूथ में क्या है कि हम लोग बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट होते हैं। फ़ोन, इंस्टाग्राम रील, फेसबुक और दुनिया भर की पचास चीज़ें, व्हाट्सएप, ठीक है सर, बहुत डिस्ट्रैक्शन है। हम लोग कहीं पढ़ रहे हैं तो वहाँ फ्रेंड सर्कल है, कहीं ना कहीं डिस्टर्बेंस होता है और हम लोग लगातार, या कह सकते हैं कि हम लोग अपना अनडिवाइडेड अटेंशन एक जगह नहीं दे पाते हैं। बहुत ज़्यादा अटेंशन हमारा ब्रेक होता है, जिससे ऑब्वियसली रिजल्ट आपके घटेंगे। बहुत लोग एक घंटे के अंदर दस घंटे का काम करते हैं। कैसे? High focus. इस दुनिया में जितने बहुत बड़े बड़े लोग हैं उन सबसे अगर तुम पूछो कि एक वर्ड में अगर उनको बताना है सक्सेस की डेफिनेशन तो वो लोग फोकस वर्ड बोलते हैं, फोकस। अगर हम लोग बहुत ध्यान से एकदम हाईली अपने एनर्जी को और फोकस को एक जगह सेंटर कर दे रहे हैं और वहाँ पे अगर हम लोग सिर्फ दस मिनट भी काम करते हैं तो वो दस मिनट हमको एक दो घंटे का रिजल्ट देता है। ये बहुत ज़रूरी बात है। तो स्टूडेंट लाइफ में ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम लोग तपस्या करें और अपने अटेंशन को एक जगह लगाने की कोशिश करें, क्योंकि आज के समय तुम्हें पता है कि हम लोग दिन भर डिस्ट्रैक्शन प्रैक्टिस कर रहे हैं। पचासों तरह के फ़ोन में नोटिफिकेशन आते हैं। अब नोटिफिकेशन आएगा तो हम लोग उसको क्लिक करेंगे, उसको क्लिक करेंगे। जो काम हम फ़ोन करने में फ़ोन को हमने जिस काम के लिए उठाया था, जिस काम के लिए हम वहाँ पे जा रहे थे, वो तो भूल ही जाते हैं नोटिफिकेशन देखते ही, ठीक है। तो हम लोग आजकल बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्टेड हैं और हम लोग अपने कह सकते हैं थॉट प्रोसेस को कांस्टेंट नहीं रख पा रहे हैं। ट्रेन ऑफ थॉट्स आते जा रहे हैं, आते जा रहे हैं, आते जा रहे हैं, और जिस थॉट को पकड़ के रखना चाहिए जो हमको हाईएस्ट प्रोडक्टिविटी देगा, वो थॉट कहीं ना कहीं गायब हो जाता है बिकॉज ऑफ डिस्ट्रैक्शन, जो कि हमारे आसपास है, नोटिफिकेशंस के फॉर्म में है ना। तो हम लोग को ये किसी हाल में हम लोग को अब कैसे सर हम लोग कर पाएंगे, हम लोग को प्रैक्टिस करना है कि नोटिफिकेशन को बंद करें, फ़ोन को थोड़ा दूर करें, नेट ऑफ करें, तब पढ़ाई करें। बात समझ रहे हो? ये सब चीज़ें हम लोग करनी पड़ेंगी तभी काम बन पाएगा, ठीक है। अब हम लोग लेक्चर देख रहे हैं, वीडियो लेक्चर, तो और कुछ नहीं होना चाहिए, सिर्फ वीडियो लेक्चर चलना चाहिए किसी तरह और बाकी सब चीज़ें बंद होनी चाहिए, ठीक है। तो हम लोग जब इस तरह से थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे, शुरुआत में दिक्कत होती है, जब थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस करते रहेंगे तो धीमे धीमे तुम देखोगे पंद्रह मिनट, फिर बीस मिनट, फिर आधा घंटा, एक घंटा, तुम्हारा अटेंशन स्पैन धीमे धीमे बढ़ता जा रहा है, ठीक है। और बिलीव मी, जब हम लोग फोकस कर पाते हैं लंबे समय तक तो उससे ज़्यादा मज़ा और कहीं नहीं है, सच में। तो मैं ऐसा लगता है कि हम लोग धीमे धीमे सुपर ह्यूमन बन रहे हैं। हमारी टेंडेंसीज हाँ, मतलब ये कह सकते हैं सुपर ह्यूमन की तरह जा रही हैं। अगर हमको कोई कुछ बोलेगा कि ये कर दो तो बहुत सिंपल होगा हमारे लिए, और वही काम तुम किसी और आदमी को दोगे जो कि अन जो कह सकते हैं जो कि फोकस नहीं प्रैक्टिस कर पा रहा है, जो कि डिस्ट्रैक्शन प्रैक्टिस कर रहा है, वो उतनी अच्छी तरीके से एफिशिएंसी नहीं दे पाएगा। साफ डिफरेंस तुरंत दिखाई देता है कुछ ही दिनों की प्रैक्टिस के बाद, है ना। तो सर हम लोग मेडिटेशन करके अपने फोकस को बढ़ा सकते हैं, छोटी छोटी प्रैक्टिस करके हम लोग फोकस को अपने बढ़ा सकते हैं। और एक चीज़ हम लोग कर सकते हैं कि जो फॉर्मूला की लिस्ट हम लोग बना रहे हैं, थोड़ा अगर बड़ा चार्ट पेपर ला के बनाएं और उसको हम लोग अपने दीवार चिपका दें, रोज़ सुबह उठ के उसको दस मिनट पंद्रह मिनट देख लें, ठीक है। अपने चार्ट पेपर में एक एक लाइन, हम क्या करते थे एक एक लाइन देख लेते थे बस, तो वो काम हम लोग कर सकते थे, ठीक है। ये सब हमने किया था। अब लेकिन हाँ, बीच में कुछ ऐसा भी होता है कि कभी कभी वो धूली खा रहा होता है और उसको नज़र नहीं मार पाते हैं ना। लेकिन हाँ, आखिरी समय जब आखिरी के दो तीन महीने थे तब हमने इसको बहुत देखा, लेकिन बनाया हमने बहुत पहले ही था, तो उससे कोई ठीक है। तो मतलब कहने का मतलब सिंपली ये है कि वॉल पे भी हम लोग अपना एक बड़ा सा चार्ट पेपर जिसके अंदर सारे फॉर्मूला हैं वो सब हम लोग लिख के चिपका सकते हैं और रोज़ हम लोग एक एक लाइन दो दो लाइन उसको रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। इससे भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। अच्छा सर, उसके बाद एक चीज़ हम करते थे और हमने ये देखा है कि भले ही हम लोग बहुत, देखो लिखना बेहतर है, लिखना नो डाउट बहुत बेहतर है, लेकिन अल्टीमेटली हर चीज़ दिमाग से होती है, है ना। तुम लिखते भी हो तो दिमाग में जा रहा है, तुम पढ़ते भी हो तब भी दिमाग में जा रहा है, कुछ सोच रहे हो तब भी दिमाग में जा रहा है। तो हम जैसे दिन भर जब भी जो भी पढ़ते थे, होता क्या था, एक दिन में बहुत कुछ पढ़ लेते तो बहुत कन्फ्यूजन होता दिमाग में। फिर रात में हम हमेशा पंद्रह मिनट कह सकते हैं कि ईयरफोन लगाते हुए हम एक सोचते थे थोड़ा कि हमने दिन भर में क्या पढ़ा, एक सीक्वेंस बनाते थे उसका कि हाँ ये चीज़ अलग है। होता क्या सब मिक्स होने लगता था, तो सारे चैप्टर को दिमाग में अलग करा, फिर उसके अंदर के टॉपिक सारे अलग किए दिमाग में, है ना, हर चीज़ को अलग अलग करके, ताकि ऐसा ना हो कि हम कंफ्यूज हो जाएं। कभी कभी तो ऐसा होता है पेपर में क्वेश्चन आता है, समझ नहीं आता किस सब्जेक्ट से आया है। ये शुरुआत में सबके साथ ये सब चीज़ें होती हैं ना, तो बाद में जब चीज़ें हमको सेग्रीगेट करनी है तो थोड़ा सोचना पड़ता है। और जनरली सबसे अच्छा टाइम है कि जब तुम रात में सोने जा रहे हो तो उस समय तुम सोचते सोचते फॉर्मूला सोचते सोचते या दिन भर में जो जो पढ़ा है उसको तुम अलग अलग अपने दिमाग में अलग अलग करते हुए सो सकते हो। इससे क्या होता है, रात में अगर तुमने रात में आखिरी के पंद्रह मिनट अगर तुम ये सोचते हुए सोए हो, बहुत हाई चांस है कि तुम वो सब चीज़ें बाद में रिकॉल कर लोगे। सच में ऐसा है, ये हमने खुद महसूस किया है, समझ रहे हो। तो ये ज़रूर प्रैक्टिस करो, बहुत बहुत एफिशिएंट चीज़ है ये रात में, है ना। एक्चुअली इससे होता क्या है कि सबकॉन्शियस माइंड में हम लोग कि रात भर वो चीज़ें रहती हैं और लॉन्ग टर्म मेमोरी की तरफ वो बढ़ने लगती हैं, ठीक है। चलो भाई आगे लास्ट हमारा ये है कि हम लोग कुछ टेक्निक्स यूज़ कर सकते हैं, निमोनिक्स डेवलप कर सकते हैं, जैसे कि ब्रिक के कॉन्स्टिट्यूएंट्स, ब्रिक का कंपोजिशन अगर हम बात करें तो silica, alumina, lime, iron, magnesia है। इसी परसेंटेज कॉम्पोजिशन, जैसे सिलिका सबसे ज़्यादा, एलुमिना फिर उससे कम है, तो हम लोग इसको सलीम नाम से याद कर सकते हैं, S A L I M, है ना। सबके इनिशियल्स लिख के हमने कुछ कॉम्बिनेशन बना दिया। तो इस तरह के ट्रिक्स भी हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। निमोनिक्स जल्दी याद हो जाते हैं और मज़ेदार भी होते हैं, तो बहुत आसानी से हम लोग को, जैसे हम लोग बचपन में पीरियोडिक टेबल याद करते थे, है ना, वो बहुत अच्छे अच्छे गाने होते थे, अभी हम वो नहीं बताने मूड में है फिलहाल। तो सर निमोनिक्स से हम लोग काफ़ी सारी चीज़ें भी याद कर सकते हैं। अगर कुछ बहुत कठिन सा चीज़ हो रही है, कोई बड़ा बड़ा टेबल हमको याद करना है, है ना, तो उसमें निमोनिक डेवलप करके हम लोग जो है अपने फॉर्मूलाज को याद कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope कि ये सारी टिप्स को हम लोग रिवाइज, अगर इन सारी टिप्स को हम लोग दिमाग में रखते हैं तो इससे हमारे फॉर्मूले अच्छे से रिवाइज हो जाएंगे। तो एक बार हम समराइज़ करें, अगर सिंपल सुन लो बस, प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करनी है, ठीक है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, क्वेश्चंस के थ्रू फॉर्मूले को याद करना है, खुद से हमें चीटिंग नहीं करनी, पहले हमें खुद से लगाना है, हेल्दी रहना है सर, हमें थोड़ी सी एक्सरसाइज करनी है, उसके बाद सर हम वॉल पे अपना क्या नाम है ये चार्ट पेपर लगा के चिपका सकते हैं सारे फॉर्मूलेज वगैरह को, ठीक है। रात में सोते समय सर हमको जो है फॉर्मूलेज को अच्छे से देखना, अपने मन में मतलब हम लोग को चीज़ें सेग्रीगेट करनी है और दिन भर में क्या क्या पढ़ा है वो रिवाइज करना है, ठीक है। और लास्टली हम लोग निमोनिक्स डेवलप कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें अगर हम लोग करेंगे तो बढ़िया तरीके से हमारा वी कैन से कि हम लोग चीज़ों को और फॉर्मूलों को रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। So this is it for the session, stay blessed, take care, thank you everyone.